तो बुलेटिन की शुरुआत करेंगे प्रधानमंत्री narendra modi के महाराष्ट्र दौरे से जुड़ी बड़ी खबर के साथ। प्रधानमंत्री narendra modi ने महाराष्ट्र के मालवन में chhatrapati shivaji maharaj की मूर्ति गिरने पर माफी मांगी है। उन्होंने कहा कि chhatrapati shivaji maharaj हमारे लिए केवल राजा महाराजा नहीं बल्कि आराध्य देव हैं। मैं उनके चरणों में गिरकर उनसे माफी मांगता हूं। छत्रपति शिवाजी की मूर्ति गिरने का मामला कई दिनों से सुर्खियों में है। इस मामले में सिंधुदुर्ग पुलिस ने स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट और ठेकेदार चेतन पाटिल को गिरफ्तार कर लिया है।
इस धरती पर आते ही आज मैंने पहला काम मेरे आराध्य देव छत्रपति शिवाजी महाराज में उनके चरणों में सर झुका करके क्षमा मांगने का कर रहा हूं। और इतना ही नहीं, जो जो लोग छत्रपति शिवाजी महाराज को अपने आराध्य देव मानते हैं, उनके दिल को जो गहरी चोट पहुंची है, मैं ऐसे आराध्य देव की पूजा करने वालों को भी उनकी भी सर झुका करके क्षमा मांगता हूं। मेरे संस्कार अलग है, हमारे लिए हमारे आराध्य देव से बड़ा कुछ नहीं होता है।
प्रधानमंत्री narendra modi ने मुंबई में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में ए आई के मिसयूज पर चिंता जताई। उन्होंने इसको लेकर फ्रेमवर्क की जरूरत पर जोर दिया। Global fintech fest Jio world convention centre में हो रहा है और आज आखिरी दिन है। प्रोग्राम में आठ सौ से ज्यादा स्पीकर्स और अस्सी हजार से ज्यादा प्रतिभागी शामिल हुए। वहीं प्रधानमंत्री ने पालघर में छिहत्तर हजार करोड़ के वाधवन प्रोजेक्ट की भी आधारशिला रखी।
ए आई के दुरुपयोग से जुड़ी आपकी चिंताओं को भी समझता हूं, इसलिए भारत ने ए आई के एथिकल यूज के लिए ग्लोबल फ्रेमवर्क बनाने का भी आह्वान किया है। साथियों, फिनटेक सेक्टर की मदद के लिए सरकार पॉलिसी लेवल पर हर जरूरी बदलाव कर रही है। हाल में हमने एंजल टैक्स को हटाया है। हमने देश में रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए एक लाख करोड़ रुपए का फंड बनाने की घोषणा की।
प्रधानमंत्री narendra modi ने महाराष्ट्र के पालघर को बंदरगाह योजना की भी सौगात दी है। पालघर में वाधवन पोर्ट प्रोजेक्ट पर छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसका पहला फेज दो हजार उनतीस जबकि दूसरा फेज दो हजार उनतालीस तक पूरा हो जाएगा। इससे भारत की समुद्री कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। अब आज बाजार की सितंबर सीरीज ने शानदार शुरुआत की है। सेंसेक्स निफ्टी नए शिखर पर बंद हुए। सेंसेक्स दो सौ इकतीस पॉइंट चढ़कर बयासी हजार तीन सौ छियासठ पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी तेजी का नया रिकॉर्ड बनाते हुए लगातार बारहवें दिन बढ़त पर बंद हुआ। आज के बाजार में निफ्टी चौरासी पॉइंट चढ़कर पच्चीस हजार दो सौ छत्तीस पर बंद हुआ। मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में खरीदारी दिखी, साथ ही फार्मा, रियलिटी, पी एस ई शेयरों में खरीदारी रही तो तेल, गैस, निफ्टी बैंक इंडेक्स बढ़त पर बंद हुए। आज सबसे ज्यादा दबाव एफ एम सी जी शेयरों में दिखाई दिया। लार्ज कैप में मौका दिखे तो निवेश करें, ये कहना है इन्वेस्को म्यूचुअल फंड के सी ई ओ ताहिर बादशाह का। सी एन बी सी आवाज से खास बातचीत में ताहिर बादशाह ने यह भी कहा कि उन्हें पी एस यू की तुलना में प्राइवेट बैंक ज्यादा पसंद है।
कुछ सेक्टर जहाँ पे हमने थोड़ी और ज़्यादा वेटेज बढ़ाई होगी वो है टेक्नोलॉजी और फार्मा, फार्मास्यूटिकल्स और टेक्नोलॉजी, वो एक दो ऐसे सेक्टर्स है जहाँ पे हमने कुछ वैल्यू हमें नजर आई है। वहाँ पे भी हमने कुछ हद तक परफॉर्मेंस देखा है और शायद वहाँ पे भी अब वैल्यूएशंस इतने अट्रैक्टिव नहीं रहे जितने पहले हुआ करते थे, लेकिन फिर भी I mean compare to some of the other pockets of the market on a relative basis वो फिर भी हमें अपील करता है। Private sector banks is are relatively more preferred compare to public sector. Public sector को जो एक लेवरेज मिलना था एज अ रिजल्ट ऑफ उनका uh, जो लायबिलिटी फ्रेंचाइज रहता है स्ट्रॉन्गर रहता है, वो उनके वो उन्होंने ऑलरेडी पिछले बारह महीने में जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे थे या हाई थे तब उन्होंने अपना ऑलरेडी एक्सप्लॉइट कर कर लिया है और कुछ हद तक अभी वो डिफरेंशियल या वो एडवांटेज उनके फेवर में अभी है नहीं।
बाजार की नजर कल से आने वाले अगस्त ऑटो बिक्री के नंबर्स पर है। इस बार कैसे रह सकते हैं ये नंबर्स बता रहे हैं मेरे सहयोगी यतिन मोता।
देखिए, ऑटो सेल्स की बात करें तो ये जो महीना है अगस्त का वो थोड़ा म्यूटेड है, स्पेशली फोर व्हीलर्स में, जहां इन्वेंट्री बिल्डअप आप देख रहे हैं डीलरशिप लेवल पे, क्योंकि पिछले साल बहुत सारी नई लॉन्चेज हुई थी और पिछले साल का बेस भी बढ़ा है, तो कहीं ना कहीं डिमांड टेपर हो रही है। हालांकि जो रूरल मार्केट्स है वो कॉम्पनसेट कर रही हैं अर्बन स्लो डाउन के सामने, और कहीं ना कहीं टू व्हीलर्स और ट्रैक्टर्स ये दो सेगमेंट्स ऐसे हैं जहां आपको थोड़ी बहुत बॉयंसी दिखाई पड़ेगी। कमर्शियल व्हीकल बिजनेस हालांकि बिल्कुल फ्लैट साल दर साल बेसिस पे आपको दिखेगा।
एस्टिमेट्स की बात करें तो ब्रोकरेजेस ये अनुमान लगा रही हैं कि अशोक लेलैंड और टाटा मोटर्स, ये जो दो, दो कमर्शियल व्हीकल प्लेयर्स हैं, यहाँ सेल्स में लगभग पाँच से छः परसेंट की साल दर साल बेसिस पे गिरावट होगी। और टाटा मोटर्स का जो एस्टिमेट है वो लगभग चौहत्तर हज़ार यूनिट्स के आसपास का है और अशोक लेलैंड लगभग चौदह हज़ार पाँच सौ पंद्रह हज़ार यूनिट्स के आसपास अगस्त के महीने में बिक्री करेगा होलसेल लेवल पे। मारुति की बात करते हैं और यहाँ सेल्स में चार परसेंट की गिरावट और सिमिलर गिरावट आप एम एन एम के ऑटोमोटिव सेगमेंट में देखेंगे। जैसे कि मैंने कहा, स्मॉल कार्स में थोड़ा बहुत स्लो डाउन है और पिछले साल का बेस बढ़ा है क्योंकि नए लॉन्चेस थे, वेटिंग पीरियड भी सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हुई है फोर व्हीलर प्लेयर्स के लिए। बात करते हैं ट्रैक्टर सेगमेंट की एम एन एम में, जहां एक ट्रैक्शन दिखाई पड़ेगा, मानसून अच्छे हैं, डिमांड अच्छी है, तो चार से पाँच परसेंट की आप इंक्रीमेंटल ग्रोथ ट्रैक्टर सेगमेंट में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साढ़े बाईस हज़ार यूनिट्स के आसपास ट्रैक्टर की बिक्री रह सकती है। टू व्हीलर्स पे आते हैं जहां बजाज ऑटो और टी वी एस मोटर्स दोनों ही जो टू व्हीलर कंपनीज हैं लीड करेंगी। टी वी एस मोटर्स की स्कूटर डिमांड अच्छी है, इलेक्ट्रिक व्हीकल डिमांड अच्छी है, तो यहाँ दस दस परसेंट का ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कीजिए। जो नई सी एन जी बाइक launch हुई है बजाज ऑटो की, वो भी अच्छा कर रही है in terms of booking. Eicher Motors का रॉयल एनफील्ड कारोबार बहुत महीनों से थोड़ा पस्त पड़ा है, तो एक्सपेक्ट कीजिए वो ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। सात परसेंट की डिक्लाइन रॉयल एनफील्ड सेल्स में आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। बहत्तर हज़ार यूनिट्स का एस्टिमेट है जो पिछले साल लगभग अठहत्तर हज़ार यूनिट्स की बिक्री थी। और हीरो मोटोकॉर्प बेस बढ़ा है और इसीलिए लगभग फ्लैट ग्रोथ एक्सपेक्ट कीजिए साल दर साल बेसिस पे।
चलिए अब आपको बताते हैं सीएनबीसी आवाज के खास आयोजन मार्केट गुरुकुल के बारे में, जिसके रजिस्ट्रेशन के लिए बस अब कुछ ही मिनट बाकी हैं, क्योंकि आज शाम तक ही रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हैं। दो दिनों का एक्सक्लूसिव वेबिनार इकतीस अगस्त से और एक सितंबर को होगा। इसमें हम इन्वेस्टर्स को बाजार में स्किल बढ़ाने पर फोकस कर रहे हैं। इसमें बाजार के दिग्गज आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट का सही तरीका सिखाएंगे। तो कुछ ही वक्त बाकी है, रजिस्ट्रेशन विंडो फिर क्लोज हो, हो जाएगी, तो ऐसे में आप जल्दी करें। अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो इस वक्त डिटेल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर है। स्पाइसजेट वित्तीय संकट से जूझ रहा है। स्पाइसजेट ने अपने डेढ़ सौ क्रू मेंबर्स को तीन महीने की छुट्टी पर भेज दिया है। स्पाइसजेट के कर्मचारियों की सैलरी और भत्तों में देरी की खबरें भी लगातार आ रही हैं। एविएशन रेगुलेटर डी जी सी ए ने स्पाइसजेट को ज्यादा निगरानी के दायरे में रखने का फैसला लिया है। ज्यादा जानकारी के साथ अब जुड़ गए हैं संवाददाता रोहन सिंह। तो रोहन, बताएं, वित्तीय संकट से स्पाइसजेट जूझ रहा है और अब जो कर्मचारी या क्रू मेंबर्स हैं उन पर इसका कितना असर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है?
जी बिल्कुल, दिक्कतें ख़त्म नहीं हो रही हैं स्पाइसजेट की। एक के बाद एक ऐसी खबरें आ रही हैं जो उसके वित्तीय संकट की ओर इशारा करती है। फिलहाल जो सबसे ताज़ा खबर है उसमें स्पाइसजेट ने अपने एक सौ पचास क्रू मेंबर्स को forced paid leave force leave पे भेज दिया है। ये नॉन पेड लीव रहेगी, लेकिन जो बाकी बेनिफिट्स हैं एम्प्लॉयज़ के, जैसे जो छुट्टियाँ हैं या जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं, वो इंटैक्ट रहेंगे। स्पाइसजेट का कहना है कि वो उन्होंने लीन ट्रैवल पीरियड को देखते हुए ये डिसीजन लिया है और साथ ही वो अपने क्यू I P पे काम कर रहे हैं। उसके बाद वो अपनी फ्लीट साइज़ को बढ़ाएंगे, तो तब ज़रूरत पड़ेगी तब उनको इन कर्मचारियों को वापस ले लिया जाएगा, लेकिन फिलहाल उन्हें फोर्स लीव पर भेजा जा रहा है। इससे पहले मैं आपको बता दें कि दुबई एयरपोर्ट पर भी स्पाइसजेट को दिक्कत हुई थी। वहाँ पे उनकी कई सारी खाली फ्लाइट्स खाली फ्लाइट्स आनी पड़ी थी क्योंकि दुबई एयरपोर्ट पे उन्होंने जो ड्यूज़ थे वो पे नहीं किए थे। हालांकि स्पाइसजेट का कहना है कि ये जो इशू है ये सॉर्ट आउट कर लिया गया है। डी जी सी ए ने भी अपने लेवल पे कई सारे एक्शंस लिए हैं। डी जी सी ए ने एक ऑडिट किया था जिसमें कुछ जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है वहाँ पे फ्लॉज पाए गए थे, तो इसके लिए उनसे एक कारण बताओ नोटिस दिया गया है और साथ ही एक इन्हांस सर्वेलेंस पे रखा गया है स्पाइसजेट को। वो जो नाइट सर्वेलेंस है उसको बढ़ाया जाएगा, स्पॉट जो सर्वेलेंस है उसकी संख्या बढ़ाई जाएगी अगले कुछ दिनों तक।
रोहन, आप बने रहे, एक और खबर पर आपके पास वापस लौटेंगे। दरअसल ग्यारह नवंबर को विस्तारा एयरलाइंस आखिरी उड़ान भरेगी, क्योंकि बारह नवंबर से विस्तारा का औपचारिक विलय एयर इंडिया में हो जाएगा। तीन सितंबर से विस्तारा की बुकिंग भी बंद हो जाएगी, तो इसका पैसेंजर्स पर कितना असर पड़ेगा जानते हैं रोहन से। तो रोहन, विस्तारा की एयर इंडिया विलय पर पैसेंजर्स किस तरह से प्रभावित हो सकते हैं?
जी, जो ऑफिशियल डेट तय की गई है मर्जर की वो बारह नवंबर है और उससे एक दिन पहले यानी कि ग्यारह नवंबर को आखिरी उड़ान होगी विस्तारा विस्तारा की। अभी फ़िलहाल जो बुकिंग है उस पर कोई असर नहीं है, बुकिंग आप ग्यारह नवंबर तक कर सकते हैं, लेकिन तीन सितंबर के बाद ग्यारह नवंबर के बाद जो लोग विस्तारा में बुकिंग कराना चाहते हैं वो नहीं कर पाएंगे। वो जब वैसा करने जाएंगे तो उन्हें रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा एयर इंडिया की वेबसाइट पर और फिर उसके बाद जो बुकिंग होगी वो एयर इंडिया के शेड्यूल के हिसाब से होता है। हालांकि जो विस्तारा का जो इंटरनल जो शेड्यूल है उसमें बदलाव नहीं होगा, वो अर्ली दो हज़ार पच्चीस तक कंटिन्यू रहेगा, लेकिन जो लोग बुक कराना चाहते हैं विस्तारा में वो ग्यारह नवंबर के बाद वो नहीं करवा पाएंगे। जो कल कल ही जो है कैबिनेट की तरफ से जो सिंगापुर एयरलाइंस है उनके एफ डी आई की जो मंजूरी दी गई, ऑफिशियल मंजूरी दी गई, उसके तुरंत बाद विस्तारा की तरफ से ये कहा गया कि वो अपना ग्यारह नवंबर के बाद उनका उनका ऑपरेशन जो है वो एयर इंडिया में पूरी तरह से कन्वर्ट हो जाएगा। अब जो लोग ग्यारह नवंबर तक बुक करा रहे हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके बाद आपको एयर इंडिया की फ़्लाइट में ही बुक कराना पड़ेगा। अगर आपके पास क्लब विस्तारा की मेंबरशिप है मान लीजिए, तो आप वो क्या करेंगे, तो ग्यारह नवंबर के बाद ये जो पॉइंट्स हैं आपके क्लब विस्तारा के वो मर्ज हो जाएंगे एयर इंडिया की जो लॉयल्टी प्रोग्राम है, फ्लाइंग रिटर्न प्रोग्राम, उसमें। और उससे पहले आप चाहें तो उसको डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन अगर आप उसके बाद उसको कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आपको एयर इंडिया के लॉयल्टी प्रोग्राम का हिस्सा बनना पड़ेगा।
शुक्रिया रोहन इन दोनों खबरों पर अपडेट देने के लिए। प्रधानमंत्री जनधन योजना के दस साल पूरे हो गए हैं। इस दौरान देश में तिरपन करोड़ से ज्यादा जीरो बैलेंस जनधन खाते खोले गए और दो लाख तीन हजार करोड़ रुपए इन खातों में जमा है। खासतौर पर यह स्कीम महिलाओं में काफी लोकप्रिय हुई है। देखिए आलोक प्रियदर्शी की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
ग्रेटर नोएडा के वैदपुरा गांव की चौपाल पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे इन सभी बुजुर्गों के पास जीरो बैलेंस बैंक खाते हैं। यहां आकर पता लगता है कि दस साल पहले अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह को शुरू हुई प्रधानमंत्री जनधन योजना आज दुनिया के फाइनेंशियल इंक्लूजन और डिजिटल क्रांति की मिसाल क्यों बन चुकी है। जनधन, आधार और मोबाइल की तिकड़ी ने सुदूर ग्रामीण इलाकों तक लेन देन के तौर तरीके बदल कर रख दिए हैं।
विजेंद्र जी बताइए कि जनधन खाता कब खुला था और उसमें क्या जी क्या क्या होता है उस खाते में?
दस साल पहले खुला। उसमें कुछ में आप ही जो हम कुछ लेन देन करते रहे हैं सब थोड़ा थोड़ा वही चला और आया कुछ नहीं उसमें।
चल रहा है, आया कुछ नहीं।
नहीं,
और कुछ पैसा कटता भी उसमें?
पैसा कटे हैं, अब भी कटे हैं ना, न्यू कुछ पता नहीं।
पता है कि क्यों कटते हैं?
दस बारह साल हो गए सर। और जी वासु हमने खाता खुलवा पैसा भी गिर दे निकाल भी ले। और जी भैंस को भी लोन लियो वासु दस परसेंट पचास दिए, दस चालीस लिए उल्टे, दस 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 हजार छूट ही।
छूट थी।
हाँ, तो ये सब फायदा कर रहे हैं हम तो जी। वहीं पर निकाल रहे हैं, लोन ले लें पैसा भी, लोन भी, पैसा भी गिर लें, निकाल ले भी हैं, हमें फायदा हो बहुत।
जनधन योजना के तहत दस साल में करीब तिरपन करोड़ जीरो बैलेंस खाते खोले जा चुके हैं और इन खातों में लोगों के दो लाख तीस हजार करोड़ रुपए जमा हैं। औसतन हर खाते में चार हजार तीन सौ बावन रुपए हो गए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जनधन के आधे से ज्यादा यानी पचपन दशमलव छह परसेंट खाते महिलाओं के हैं।
कोविड में लॉकडाउन और नोटबंदी के दौरान जनधन खाते महिलाओं के तब बड़े काम आए जब सरकार ने लॉकडाउन में महिलाओं के खाते में लगातार तीन महीने पाँच पाँच सौ रुपये डिपॉजिट किए और उसके बाद नोटबंदी में घर में पड़े पुराने हजार पाँच सौ के नोट बैंक में डिपॉजिट करके उन्हें बदलवाने में काफी आसानी हुई।
आठ नौ साल हो गए उसे खुले हुए।
हाँ, फिर?
और फिर हमारे जब वहाँ पंद्रह सौ रुपया आए तो मोस लगे तीन दिन दो साल बाद आए थे।
हम्म
तो जब मैं हमें से निकाल कर फिर मैं लड़का दिखा के लाई ही।
क्या हुआ था?
फिर कुछ ना हुआ, फिर वहाँ से पीछे फिर आया ही नहीं पैसा।
खाता खुलवाना नहीं, नहीं था।
जी, खाता था पहले? आज तक खाता नहीं था? कौन सा खाता इनका खुलेगा?
जनधन खाता खुलेगा क्योंकि इसमें समय समय पे नई नई स्कीम आती रहती है, इंश्योरेंस वगैरह भी है, इंश्योर्ड हो जाएंगे इन चीज़ों के लिए, जीरो बैलेंस भी है।
क्यों? जीरो बैलेंस भी है।
जनधन खातों में मिनिमम बैलेंस का झंझट नहीं है। दो लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा कवर मिलता है, साथ ही निशुल्क रुपे डेबिट कार्ड और दस हजार रुपए तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा भी मिलती है। इन खातों के जरिए ही सरकार के डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर होते हैं।
कोई सरकारी स्कीम जब मुहिम बन जाती है तो क्या होता है, इसका सटीक उदाहरण है प्रधानमंत्री जनधन योजना। जी हाँ, तमाम सुविधाओं के साथ समय समय पर सरकारी मदद मिलना तो एक बात है, लेकिन जहां तक बैंकिंग सुविधाओं से जुड़ने का सवाल है तो इससे न सिर्फ खाताधारक अपने आप को सशक्त महसूस करता है, बल्कि बचत की आदत उसे देश की अर्थव्यवस्था में भागीदार बनने का मौका भी देती है। कैमरामैन बलबीर के साथ आलोक प्रियदर्शी, C N B C Awaaz, Vaidpura, Greater Noida.
तो चलिए फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे गुजरात में जारी बारिश का कहर। आप देखते रहिए Awaaz Samachar. अब खबर गुजरात से, जहां पर लगातार हो रही बारिश के चलते सड़क से लेकर हाईवे तक जल भराव एक बड़ी समस्या बना हुआ है, जिसका जायजा लिया हमारे संवाददाता केतन जोशी ने।
देखिए, इस वक्त मैं अहमदाबाद के वैष्णो देवी अंडरपास के ऊपर खड़ा हूं और कितनी भारी बारिश हुई है इसका अंदाजा लगाइए। मैं कैमरामैन को बोलूंगा कि ये अंडरपास की स्थिति दिखाए। यहाँ पर अभी बीचों बीच अगर आप यहाँ पर इस पोल के पास आ जाए तो पाँच से सात फीट गहरा पानी है यहाँ पर। ये अंडरपास काफी बिजी रहता है, अहमदाबाद और आसपास के जितने शहर है उनको जोड़ता है, लेकिन फिलहाल बंद है। देखिए कितनी बड़ी ट्रक है, वो ट्रक भी यहाँ पर डूब चुकी है और ये आज का नहीं, पिछले तीन दिन से यही स्थिति है। और ये एक हाईलाइट है गुजरात के अलग अलग जगह पर, चाहे वो शहर के अंदर का जो मुख्य मार्ग हो, चाहे वो हाईवे हो, नेशनल हाईवे हो, अभी भी बहुत बड़ा जल भराव आपको गुजरात के अलग अलग जगह पर दिख जाएगा। अच्छी बात यह है कि सौराष्ट्र और खासकर कच्छ को छोड़कर आज कहीं पर बारिश नहीं हो रही है, तो ये एक अच्छे संकेत है। लेकिन फिर भी जल भराव की स्थिति जो की त्यों है। वडोदरा जैसे शहर में तो पानी से पांच पांच डेड बॉडी भी निकल रही है, तो एक तरह से कह सकते हैं यहाँ पर चार बड़े मशीन लगाए हैं पानी निकालने के लिए, फिर भी शायद आज रात या तो कल तक अगर बारिश नहीं हुई तो पानी खत्म होगा, वरना ये स्थिति ज्यों की त्यों बनी रहेगी। अब ईश्वर से एक ही प्रार्थना करनी होगी कि आने वाले दिनों में फिलहाल गुजरात में बारिश रोक दी जाए।
चलिए अब बात C N B C Awaaz के रियल एस्टेट अवार्ड्स की।
R R Kabel presents C N B C Awaaz Real Estate Awards fourteen Years of Excellence.
आज देश के रियल एस्टेट सेक्टर के सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड्स का दिन है। मुंबई के बी के सी में आज C N B C Awaaz real estate awards के फोर्टीन्थ एडिशन का ग्रैंड फिनाले है। अवार्ड फंक्शन में मुख्य अतिथि है commerce and industry minister Piyush Goyal. इस बार तीस से ज्यादा कैटेगरीज में रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स, कंसल्टेंट्स और एंटरप्रेन्योर्स को सम्मानित किया जाएगा।
पश्चिम बंगाल में trainee doctor rape murder case को लेकर विवाद थमता दिखाई नहीं दे रहा है। हर दिन विरोध प्रदर्शन जारी है। आज टी एम सी और भाजपा दोनों विरोध प्रदर्शन कर रही हैं। बंगाल बी जे पी महिला मोर्चा ने ताला लगाओ अभियान के तहत बी जे पी महिला मोर्चा ने प्रदर्शन किया और राज्य महिला आयोग के ऑफिस का घेराव किया। वहीं टी एम सी छात्र संघ के समर्थक राज्य के सभी कॉलेज में प्रदर्शन कर रहे हैं। पार्टी केंद्र से आरोपियों के लिए मृत्युदंड का कानून पारित करने की मांग कर रही है। इस मामले पर बंगाल बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष सुकांत मजूमदार ने कहा कि बी जे पी महिला मोर्चा की टीम महिला आयोग के ऑफिस में ताला जड़ेगी। दूसरी तरफ राज्य में तनाव को लेकर बंगाल के governor doctor C V Anand Bose ने दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के आवास पर जाकर मुलाकात की। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच लगभग एक घंटे तक बातचीत हुई। इस दौरान राज्यपाल बंगाल की पूरी स्थिति के बारे में शाह को सूचना देते हुए दिखाई दिए। एक हफ्ते के अंदर आनंद बोस का ये दिल्ली का दूसरा दौरा है। वहीं कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर के रेप मर्डर केस के बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने डॉक्टर्स की सुरक्षा को लेकर एक बड़ा सर्वे किया है। इसमें हिस्सा लेने वाली करीब पैंतीस परसेंट महिला डॉक्टर्स ने माना है कि नाइट शिफ्ट में उन्हें सेफ फील नहीं होता है। साथ ही साथ सर्वे में खुलासा किया गया है कि दस में से एक डॉक्टर ने खुद को पूरी तरह से सुरक्षित बताया है, सिर्फ दस में से एक डॉक्टर ने। सर्वे के मुताबिक डॉक्टर्स के लिए ड्यूटी रूम है ही नहीं या फिर काफी कम संख्या में है। साथ ही साथ सर्वे में यह बात भी निकलकर सामने आई है कि जो बाथरूम्स हैं वो बिना लॉक वाले होते हैं, यानी उनमें किसी भी तरह की प्राइवेसी नहीं होती। पेरिस पैरालंपिक में भारत को पहला गोल्ड मिल गया है। भारत की अवनी लेखरा ने विमेंस दस मीटर एयर राइफल शूटिंग की एस एच वन कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। उन्होंने दो सौ उनचास पॉइंट सात का स्कोर बनाया है। इस इवेंट में भारत की मोना अग्रवाल ने दो सौ अट्ठाईस पॉइंट सात स्कोर के साथ ब्रॉन्ज मेडल पर कब्जा जमा लिया है। क्वालिफिकेशन राउंड में अवनी दूसरे और मोना पांचवें नंबर पर रही हैं। आज पेरिस पैरालंपिक का दूसरा दिन है और अब तक भारत की झोली में कुल दो मेडल आए हैं। तो चलिए मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। आप खबरों पर अपडेट रहें, सी एन बी सी आवाज से जुड़े रहें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के जरिए। नमस्कार।